हेलो फ्रेंड्स, तो आज मैं लेकर के आई हूँ आपके लिए दो साल से ऊपर के बच्चों के लिए गेम की एक्टिविटी और उनको गेम में खेल खेल कर कैसे उनको पढ़ाएं और उनको नई चीज़ें सिखाएं।
करो ना, नहीं पहले ना टाइगर को ले जाओ, टाइगर को वन उड़ाओ,
जैसे बच्चे एनिमल को पहचानना और मिसमैच करना, जैसे कि कौन सा जानवर कहाँ पर है, इस तरह इससे बच्चे एनिमल्स को पहचानना सीखते हैं और मैच भी करते हैं कि कौन सा जानवर कौन सा है।
अब आप करो।
और इस तरह की एक एक्टिविटी आप घर पर करवा सकते हैं। ये बहुत ही फन गेम है, बच्चे इसे बहुत फनी वे में खेलते हैं और ये बच्चों का ब्रेन डेवलप भी करता है।
डंकी, दूसरा डंकी बताओ, दूसरा डंकी, दूसरा डियर बेटा, वो तो डियर है। हाँ हाँ, और ये क्या है? डियर। डी दूसरा डियर, हाँ अब दूसरा डियर कहाँ है बेटा? वेरी गुड, गुड बॉय ओ। चलो अब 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 आप फिर से, अब मैं अब हम दूसरा खेलेंगे। चप्पल ढूंढो ढूंढो, भालू, ओ वाह। और यहाँ मुझे लगा एरोप्लेन, जहाज भी है। जहाज कहाँ है बेटा? नहीं नहीं नहीं, वो हाँ वो भी है, वो हेलीकॉप्टर होता है। और दूसरा जहाज कहाँ है बेटा? एरोप्लेन, ये देखो ये है बड़ा वाला। और
और एक गेम हो सकता है बच्चों का कि ऑब्जेक्ट को ढूंढना कि कौन सी चीज़ कहाँ पर है, इसमें कहाँ आपको कहाँ पर दिखाई दे रही है। ये बहुत ही अच्छा गेम है और इससे बच्चा चीज़ों को पहचानना भी सीखता है और ब्रेन बूस्टिंग के लिए बहुत ही अच्छा गेम है। तो अपने बच्चों को इस तरह से अपने घर पर बिजी रखें। और साथ ही मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें अगर आपको ये पसंद आए तो, और कमेंट में ज़रूर बताएं कि मुझे आपको कैसा लगा ये। इस एज में बच्चे थोड़ा ज़िद्दी भी हो जाते हैं, तो इस तरह के गेम उनको खिलाने से बच्चे घर पर बिजी भी रहते हैं और आपका समय भी बचता है और बच्चों का ब्रेन डेवलपमेंट भी होता है।
यस, और दूसरा मंकी, दूसरा मंकी, वेरी गुड। देखो कार्तिक को सारा पता है। और घड़ी कहाँ है? वॉच, वॉच घड़ी कहाँ है? हाँ जल्दी ढूंढो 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 ढूंढो, आराम से देखो, जल्दी बता दो। नहीं मिल रहा आपको? मैं हेल्प करूं? अच्छा आठ, ठीक है। ओ ये तो फ्लावर है। वॉच कहाँ है? ढूंढो।
देखो बेटा यहाँ है नीचे ना। और कैबेज का है गोभी।
अमनी
कौन सा एलिफेंट? इसमें एलिफेंट कौन सा है? हाँ, और ये क्या है बेटा?
Monkey
Very good. और ये क्या है?
madam
लोमनी।
madam
हाँ, और ये क्या है बेटा? ये
केकोल नेकोड़े मेंढक फोर ओके
फ्रॉग, मेंढक, फ्रॉग। और ये क्या है? ये कौन सा एनिमल है ये वाला बेटा?
अलगी।
टाइगर। कौन सा है? और अच्छा ये बता दो, ये वाला कौन सा? ये नहीं बताया।
तो इस तरह के गेम बच्चों को बिजी रखते हैं और बहुत ही अच्छे गेम होते हैं। तो अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। और अगर आपको इस तरह की और वीडियोस देखनी है तो उसके लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट में बताएं कि आपको वीडियो कैसा लगा। और आप एक चीज़, एक बात का ध्यान ज़रूर रखें कि बच्चों को स्वयं से अपना काम करने दें, उससे बच्चे खुद सीखते हैं और सीखते हैं कि उस काम को करने में कितना परिश्रम लगता है, कितनी मेहनत लगती है और उनका एक नया डेवलपमेंट होता है। उनमें अपने चीज़ों को स्वयं करने की क्षमता बढ़ती है और अपने स्वयं के डिसीज़न लेने की पावर बढ़ती है। डिसीज़न मेकिंग बहुत ज़रूरी है लाइफ में, यही हमें सक्सेस बनाता है। तो इस तरह के गेम अगर बच्चे खेलते हैं तो उनको स्वयं प्रेरित करें कि वो खुद करें ऐसे काम। तो आज के लिए बस इतना ही। तो लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you for watching my videos.